नमस्कार, मैं हूं उपेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं NBC twenty four. Bihar में एक तरफ NITISH KUMAR सुशासन बाबू तमाम आला अधिकारी के साथ बैठक कर रहे हैं और क्राइम को लेके एंड बिहार के विधि व्यवस्था और कानून को लेकर तमाम आला अधिकारी के साथ बैठक कर रहे हैं और दूसरी तरफ क्राइम भी दस्तक दे रही है और NITISH KUMAR को यानी सुशासन बाबू को खुलेआम चैलेंज कर रही है। मैं आपको तस्वीरों में दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं तस्वीरों में जिस तरह से पाँच छः महीना यानी छः महीना का ये गाड़ी है, तकरीबन सुबह के तीन बजे गाड़ी में आग लगा दी गई है और गाड़ी देख सकते हैं किस तरह से जला हुआ है, पूरी तरह से जल कर राख हो गई है। और यह सुबह आज तीन बजे खजपुरा एरिया की है, जो ब्रांड फैक्ट्री से बगल से, पटना के बेली रोड जो ब्रांड फैक्ट्री के बगल से मोहल्ला में जाता है, जो खजपुरा एरिया है। और तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से गाड़ी पूरी तरह से जल गई है। स्थानीय जो यहाँ के लोग, मोहल्ले के लोग हैं, उनका कहना है कि तकरीबन तीन बजे गाड़ी में आग लग गई थी और गाड़ी में जिस तरह से आग लगी है, तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से जो बिजली के तार है और केबल के तार है सारे जल गए हैं। मैं गाड़ी के बगल में घर है जो देख सकते हैं तस्वीरों में, ये खिड़की जो कांच का शीशा है सारे फूट गए हैं और जल गए हैं, तस्वीरों में साफ दिख रहा है। और सुशासन बाबू के राज में सुशासन की धज्जियां उड़ रही है। हालांकि तकरीबन चार साढ़े चार बजे प्रशासन के लोग यानी पटना हवाई अड्डा थाना के अंतर्गत यह एरिया आता है और थाना पर प्रभारी तकरीबन चार बजे यहाँ पहुंचे हैं और इसका मुआयना करके गए हैं, लेकिन देखा जाएगा कि क्या इसका निष्कर्ष निकलता है। लेकिन तस्वीरों में जिस तरह से दिख रहा है, ये छह महीने के स्विफ्ट गाड़ी खजपुरा एरिया की है, जहां पे सुबह तकरीबन तीन बजे आग लग गई है। और आग किसने लगाया अभी यह बात सामने नहीं आई है, लेकिन स्थानीय जो लोग हैं उनसे भी हम बात करेंगे। हमारे साथ है। आप जब प्रशासन के लोग को कॉल किए तो क्या बात हुई?
हम कॉल नहीं किया था, लेकिन उस लड़की को हमने कहा जिसकी गाड़ी है कि तुमने थाना को कॉल किया, तो बोली कि हाँ कॉल किया है, लेकिन उसका मोबाइल ऑफ है, ये सोचा का मोबाइल ऑफ है।
एस एच ओ का मोबाइल
फिर हमने नंबर चेक कराया कि इसी नंबर पर, बोली हाँ इसी नंबर पर किया है।
उसके बाद भी फिर कॉल किया आपको?
लेकिन वो उसके बाद में उसके बाद में एक घंटा के बाद जब सारा काम बस्ती वाले ने मिल के बुझा उझा दिया, हर घर से पानी उनी लेके खींच खाँच के जब सारे बस्ती वाले ने बुझा दिया, तब पुलिस आई है। वो भी पुलिस से ए, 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 थाना प्रभारी नहीं था सर वो, हाँ हाँ तब आए थे।
आग पर जब काबू पा लिया गया तब प्रशासन के लोग आए।
उसके बाद में बोले कि थाना में चल के एफ आई आर कराई, उन लोगों को ले गया एफ आई आर कराने के लिए। शॉर्ट सर्किट से आग लगा हो या किसी ने लगाया हो, दोनों बात हो सकती है ना।
देखिए, कहा यह नहीं जा सकता है कि आग किसी ने लगाई है, अब शॉर्ट सर्किट से लगी है या किसी ने लगाई है, अभी यह संदेह वाली बात है। लेकिन थाना प्रभारी जिस तरह से मुआयना करके गए हैं, ये कुछ ही दिन में स्पष्ट हो जाएगा।
थाना प्रभारी आए ही नहीं है।
प्रशासन के लोग यहाँ पहुंचे थे तकरीबन चार बजे सुबह में, लेकिन स्थानीय लोग हैं, उनसे हम बात करेंगे ये कैसे हुई।
हाँ, ये चार बजे सुबह में हम लोगों ने, ये चार बजे का तीन बजे सुबह में हम लोगों ने हल्ला सुना कि आग लगा आग लगा। बाहर निकले सब, इस बस्ती के सारे लोग बाहर निकले। बाहर निकल के इन लोगों ने जो सब लोग मिलके ये सामने वाली गाड़ी को ठेल के हटाया, किसी भी तरह से बचाया। उसके बाद में यहाँ ये स्कूटी थी, ये जल गई साथ में।
आप तस्वीरों में देख सकते हैं ये स्कूटी है, पूरी तरह से जल गई है। तकरीबन जब सुबह तीन बजे जब आग लगी हुई थी, ये स्कूटी भी वहां पर मौजूद थी। हालांकि लोग घर से निकले और गाड़ी को खींचकर हटाए, लेकिन पूरी तरह से गाड़ी भी जल चुकी है। तो ये लग, कुछ लग रहा है कि किसने ऐसे आग लगाए हैं या कैसे हुआ?
अब ये तो हम लोग को नहीं समझ में आ रहा कि किसी ने लगाया है या ये ऑटोमेटिक गाड़ी है, शॉर्ट सर्किट से लगी। हालांकि ऐसा तो नहीं लगता कि शॉर्ट सर्किट से आग लग सकता है। अभी जांच का विषय है, पुलिस जांच करे इसको, और जांच करके पुलिस बताए कि भाई अगल बगल से सी सी टी वी कैमरा से सब चेक वगैरह करे। इस तरह का पहला कांड है यहाँ पर।
इस तरह से जिस ये पहली घटना है जहां इस मोहल्ले की बात है और गाड़ी में आग लग गई है। लेकिन गाड़ी में आग कैसे लगी है, शॉर्ट सर्किट से या किसी ने लगा दिया है, ये तो जांच का विषय है। अब प्रशासन के लोग ही इसको स्पष्ट करेंगे कि घटना कैसे हुई। लेकिन जिस तरह से घटना हुई है, तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि गाड़ी पूरी तरह से जल चुकी है। ये स्विफ्ट गाड़ी है और छः महीने के गाड़ी है। गाड़ी को देखने से साफ पता चल रहा है कि गाड़ी किस तरह से जली हुई है। अब ये जांच का विषय है। हालांकि पटना हवाई अड्डा थाना के अंतर्गत यह एरिया आता है और प्रशासन के लोग तकरीबन चार बजे सुबह में यहां पर पहुंचे हुए थे और गाड़ी की मुआयना करके और गए हैं। और स्थानीय लोगों का कहना है कि इसमें कहा नहीं जा सकता है कि किसी ने लगाया है या शॉर्ट सर्किट से, लेकिन इन लोगों को एक लगता है कि गाड़ी शॉर्ट सर्किट से नहीं, किसी ने ऐसे लगा दिया है। लेकिन ये तो जांच की विषय है, जांच होने पर ही पता चलेगी कि आग कैसे लगी है। आप इसी मोहल्ला में रहते हैं?
मेरा ही मकान है सर।
अच्छा, मेरा मकान ये लग रहा है कि किस कितने बजे की घटना है?
हाँ, ये घटना तीन बजे हुई है और हम लोग तीन तीन बीस या तीन सवा तीन में उठ उठ गए हैं। तब तक आग पकड़ रहा था, हम लोगों ने बाल्टी बाल्टी पानी डाला, फिर मोहल्ला के लोग जुट गए, सब लोग चारों तरफ से पानी वानी, आई गाड़ी को ठेल के हम पीछे लाए। स्कूटी यहाँ पर लगा हुआ था जो धार से सब का देखिए हालत है।
हम्म हम्म किसी पर शक लग रहा है?
नहीं, हवा हम हम लोगों को किसी पर शक नहीं, शक नहीं है।
किसी पर शक नहीं।
अब उन लोग का जो हमारे रेंटर हैं वो, अब उनका क्या पर्सनल मैटर है हम नहीं कर सकते हैं।
अच्छा, ये मोहल्ला में पहली बार ऐसा हुआ है।
अब किसी हाँ हाँ पहली बार ऐसा हुआ।
तो आप तस्वीरों में देख रहे थे जिस तरह से गाड़ी जलकर पूरी तरह से राख हो गई है। अब ये जांच की विषय है और पटना हवाई अड्डा थाना प्रशासन के लोग तकरीबन चार बजे पहुंचकर गाड़ी की मुआयना किए और जांच किए। अब देखा जाता है कि आग कैसे लगी है और प्रशासन के लोग इस पर क्या एक्शन लेते हैं और क्या कार्रवाई करते हैं और किसने आग लगाई है, ये सभी बिंदुओं पर प्रशासन के लोग जांच करेंगे तभी स्पष्ट हो, हो पाएगा। तो ऐसे तमाम खबरें देखने के लिए आप देखते रहे N B C twenty four.
गया का मशहूर तिलकुट अब पटना में भी स्वाद के मामले में नंबर वन। हमारे जैसा तिलकुट बनाने वाला कोई नहीं, क्योंकि हम क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। साथ ही हमारे यहाँ शुगर फ्री तिलकुट भी है। तो चले आइए पटना के फेमस तिलकुट भंडार श्री राम तिलकुट, तपस्या कॉम्प्लेक्स, बोरिंग रोड, पटना एक।
N B C twenty four, सच की ताकत।